ये कहानी पुरी तरह कालपनिक है, इसका किसी भी वास्तिवी घटना से कोई संबन नहीं है, किसी भी प्रकार के विवाद के लिए, चैनल और चैनल से जुड़ा कोई भी व्यक्ति उत्तरदाई नहीं होगा राइट इंजिन्स पर आप सुन रहे हैं, कहानियों का एकोना विद्पंकर जीना रित्तु, कितना खुबसूरत नाम है न उसका, जितना खुबसूरत उसका नाम है, उससे कहीं जाधा खुबसूरत है वो उसकी खुबसूरती के चर्चे हैं पूरे शहर में, यहीं कभी किसी खुबसूरत चीज की तुलना करनी हो, तो रित्तु से बहतर कोई आप्शन होता नहीं लोगों के पास आकाश उससे उतनी ही महबबत करता है, जहां तक मुझे पता है, आकाश और रित्तु के शादी उनकी ही मर्जी से हुई है बतलब दोनों कॉलिज की दिनों से एक दूसरे को जानते थे और धीरे धीरे करीब आगे, आज इनके शादी को लगबग पांस साल हो गए है पर इस व्यस्तता और आने वाले भविश को सुहाना बनाने के लिए, दोनों ने एक दूसरे को मना लिया है और ये सही समय पर अपने बच्चे को इस धरा पर लाना चाहते है अब आप सोच रहोंगे मैं कौन हूँ, मैं इनका पड़ोसी हूँ मेरा नाम राजिंदर है, मैं अकाउंटिंग का काम करता हूँ लगवग सारे काम मैं घर से ही बैठ कर करता हूँ तो काफी समय रहता मेरे पास, लोगों को जानने का, उनके बारे में जानने का हलनकि मेरी आकाश के साथ कोई बंती नहीं है, उसे लगता है, मैं रिद्दू को बुरी नजर से देखता हूँ हाँ, उसके दो कारण है, एक तो ये, कि जिसकी बीवी बला की खुबसूरत हो, उसे ऐसे वहम होना आम है और दूसरी है कि बहुत पहले ही मेरी पत्नी की मौत हो गई थी, जलने से, शायद लोगों को लगता है कि मैंने उसे चलाया, पर ये घलत है, और मैं इतने सालों से इस पर सफाई देते आ रहा हूँ कि अब मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, खेर चोड़ी, मैं आपको रि रित्तु घर पर अकेली थी, मैं यहां छट पर बैठा हुआ था, मैं काफी देर से रित्तु को देख रहा था, वो अपने आंगन में आती और दो मिनिट बाहर खड़े होकर किसी को देखती, जैसे इंतजार कर रही है कि यारी, देख किसी रही है, पर मुझे लगता है कि श खान खिच रहा था, मैंने ना चाहते है विभी पूछना सही समझा, अरे भावी क्या हुआ, कोई बात है गया, उसने बड़े अन्मने धंसे का, नहीं बस कोई आने वाला है, मैं उससे ही देख रही थी, कौन आने वाला भावी जी, मैंने पूछा, उसने इस बार जवाब चिड़ कर दिया, अरे आपको क्या करना है, मैं किसी का भी रस्ता देखू, कौन आने वाला है, कौन जाने वाला है, इससे आपको गया लेना देना है, आप चुप चाप अपना काम कीजी ना, मैं सन रह गया उसके इस रवईये से, शायद मैं आध हुआ था भीतर तक, पता ही नहीं चला, मैंने समय देखा तो लगभग साथ बच चुका था, इसी बीच मुझे आकाश भी अपनी गाड़ी पार करते वे दिखाईती है, मैं नीचे आया चत से, और खाना बनाने लगा, मैंने खाना बनाने के साथ ही, टेंशन दूर करने के साथ से फ्रेश से दा पता ही नहीं चला, आज सुबह जब उठा, तो देखता हूँ कि आकाश के घर में आग लगी होई है, सब कुछ चल चुका है, पडोशियों से सुनने में आया है कि तो नहीं बच पाए, मैं दंग रह गया, जैसे मेरे पैरों के नीचे से जमी निकल गई हो, इतना सब कुछ बीद गया, मुझे होश तक नहीं, सबसे ज़्यादा दुख तो इस बात का हुआ कि आग लगाई गई है, पुलिस बता री थी कि रितू का पहले रेप किया गया है, उसके बाद घर में आग लगाई गई है, इश्वर उस हैवान को कभी माफ नहीं करेगा, देखना तुम क ठीक हो जाएंगे, इस कहानी को लिखा है अंकित पंडित ने, आवाज है पंकित जीना की